ना इशान किशन ना संजू सैंसेंड दूसरे मैच से कटेगा दिगज बैटर का पत्ता ओपनिंग साज़िदारी को लेका टेंशन में है कोच राहूल द्रवर्ड और कप्तान हार्दिक पांडिया आईपेल के बाद नहीं चल रहा है इस बैटर का बल्ला इंग्लाइंग के बाद वेस्ट इंडीज में हुआ फुस अब बेंच पर बैट नाता है युवा बैटर करे का डेब्यू पहली ही गेंद पर मारता है सिक्स टिम इंडिया रविवार को अपना दूसरा मैच खेलने तुनिदाद में वेस्ट इंडीज के खिलाफ उतरेगी सिरीज में एक शुने से पछड़ने के बाद कप्तान हार्दिक पांडिया टेंशन में है पहले मैच में टिम इंडिया डेड़ सो रंग के छोटे स्कोर को चेज नहीं कर पाई थी टीम में डेब्यूटेंग बल्लेबास तलक वर्मा को छोड़ कर कोई भी नहीं चल पाया स्टार से भरी टीम के अधिकांश प्लेयर फेल हो गए अब रविवार को होने वाले दूसरे मैच को कप्तान हार्दिक पांडिया जरूर जीतना चाहेंगे लेकिन इसके लिए उनको अपनी प्लेइंग 11 में बदलाव करना होगा इसके लिए हार्दिक पांडिया बड़ा फैसला लेंगे वो टिम इंडिया के बड़े बैटर को बिठा कर युवा प्लेयर को डेब्यू करने का मौका दे सकते हैं हम आपको इस रेपोर्ट में बताएंगे ये प्लेयर कौन है भारत और वस्टिंडीज के बीच रविवार को पांच T20 की सीरीज का दूसरा मैच खिला जाएगा पहले मुकाबले में टिम इंडिया डेड़ सो रंग के टागेट का पीछा नहीं कर पाई थी और चार रंग से मैच हार गई थी तिलक वर्मा को छोड़ दे तो पहले T20 में कोई भारतिय बैटर अपनी चाप नहीं छोड़ पाया डेब्यू T20 में तिलक ने 177 के स्ट्राइक रेट से 22 गिंदों में 49 रंट होके थे शुमन गिल तीन रंट बना कर आउट हुए थे इस टूर पर शुमन गिल बेरंग नजर आए उस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच से लेकर अब तक गिल 9 पारियों में सिर्फ एक पार 50 प्लस का स्कूर कर पाए है जबकि ये शस्वी जैसवाल ने वेस्ट इंडीस दौरे पर बतौर आपनर धमाकेदार टेस्ट डेब्यू किया ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि भारते टीम मैनेजमेंट दूसरे टीट्वेंटी में गिल पर भरोसा जताती है या फिर ये शस्वी को मौका देती है कोच राहूल द्रवड और हार्दिक पांडे के रनीती के हिसाब से तो गिल को मौका मिल सकता है क्योंकि वेस्ट इंडीस दौरे के बाद भारत को इश्या कप खिलना है और फिर घर में विश्व कप गिल दोनों प्रणामेंट में टिम इंडिया की अभियान के लिहाद से है में ऐसे में गिल प्लेइंग 11 का हिसा होंगे यानि ये शस्वी जैस्वाल को टी-20 में डेब्यू का इंतिजार करना होगा इशान किशन ने तीनों वंडे में अर्दश्य तक जड़ा था तो उनकी जगा आपनिंग में पकी है उनका दूसरे टी-20 में खेलना ता है इसके लावा बैटिंग में कोई बदलाव होता नहीं दिख रहा सुरी कुमार यादो तीन और तिलक वर्मा चार नंबर पर बैटिंग करेंगे इसके बाद हार्दिक पांडिया खेलने आएंगे और संजू सैंसन मैच फिनिशर का रोल निभाएंगे संजू भले ही टी-20 में नाकाम रहे हूँ लेकिन टीम मैनेज्मेंट उन्हें एशिया कब से पहले और मौका देना चाहेगा बॉलिंग डेपार्टमेंट के अगर बात करें तो पहले टी-20 में कुलदीप यादो और यूजविंद्र चहल दोनों का प्रदर्शन अच्छा रहा था दोनोंने तीन विकेट जटके थे कुलदीप ज़ादा किफाइत ही रहे हालांकि अक्षर पटेल जरूर महेंगे साबित हुए थे और दो ओवर में 22 रन लुटाए थे लेकिन रविंद्र जाड़जा की गयरहाजरी में वो आल राउंडर की भूमिका निभाते नज़र आएंगे तेज गेंदबाजी की बात करे तो अरशदीप सिंग भले ही लाइन लेंच से भटके नज़र आए लेकिन उन्होंने दो विकेट जटके थे मुकेश कुमार ने डेब्यू किया और तीन ओवर में 24 रन दिये थे मुकेश ने अब तक तीनों फॉर्मेट में अच्छी बॉलिंग किये ऐसे में दूसरे टीट्मेटी में भी टीम मैनेजमेंट उन पर भरोसा दिता सकता है और अगर बदलाव होता है तो आवेश खान टीम में आ सकते हैं माना जा रहा है कि कप्तान हार्दिक पांडिया दूसरे मैच में शुबंगिल, इशान किशन, सुरे कुमार यादो, तुलैक वर्मा, संजू सैमसन, आक्षर पटेड, कुलदीप यादो, यूजविंद्र चहल, अर्षदीप सिंग, मुकेश कुमार या आवेश खान में से क इसी, कमा का देंगे